धम्म चक्र प्रवर्तन कथा। संबोधि प्राप्ति के पश्चात तथा ब्रह्म संपत्ति के अनुरोध पर गौतम बुद्ध ने बहुजन हिताय और बहुजन सुखाय हेतु धम्म चक्र प्रवर्तन अपने ज्ञान देशना के चक्र को चलायमान रखने की प्रतिज्ञा ली। तथा उन्हें सर्वप्रथम आकार कलाम की याद आई, जिन्हें उन्होंने महानिष्क्रमण के बाद अपना पहला अल्पकालीन गुरु वर्ण किया था। लेकिन दिव्य चक्षु से उन्हें ज्ञात हुआ कि आकार की मृत्यु हो चुकी थी। तब बुद्ध ने अपने दूसरे अल्पकालीन गुरु उद्दकराम पुत्र को पहली देशना देने की सोची, किंतु दिव्य चक्षु से उन्हें ज्ञात हुआ कि उनका भी निधन हो चुका था। तब उन्होंने पाँच सन्यासियों को अपनी पहली देशना देने की सोची। ये संन्यासी छह वर्षों तक बुद्ध के साथ कठिन तप करते रहे थे, किंतु बुद्ध ने जब अति कठिन साधना की अनुपयुक्तता को समझकर सामान्य भोजन को उन्मुख हो गए तो वे पाँच तपस्वी उन्हें छोड़ सारनाथ चले गए। बुद्ध ने अपने उन पाँच तपस्वी साथियों को अपनी दिव्य चक्षु से सारनाथ के इसी पतन मृगदाय मृगों के उद्यान में देखा और तब वे सारनाथ के उसी उद्यान में पहुँचे। तपस्वियों ने बुद्ध को जब वहाँ पहुँचे देखा तो उन्होंने उनकी उपेक्षा करने की सोची, किंतु जैसे ही बुद्ध को उन्होंने निकट से देखा, उनकी अनूठी प्रभा का साक्षात्कार किया तो उन्हें पर्याप्त सम्मान दिया। सर्वप्रथम बुद्ध ने उन्हें चार आर्य सत्यों की शिक्षा दी। चार आर्य सत्य हैं दुख, दुख का कारण, दुख निरोध और दुख निरोध का मार्ग। अर्थात सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वचन, सम्यक कर्म, सम्यक आजीविका, सम्यक व्यायाम, सम्यक सति तथा सम्यक समाधि। उपयुक्त अष्टांगिक मार्ग ही मध्यम मार्ग कहलाता है, क्योंकि यह जीवन लक्ष्य प्राप्त करने के दो अतिवादी मार्गों का निराकरण करता है। इनमें से प्रथम अतिवादी मार्ग है ऐन्द्रिक सुखों एवं भौतिकता के पूर्ण तथा दूसरा है जीवन लक्ष्य की प्राप्ति हेतु कठिन तपस्या एवं आत्म उत्पीड़न से युक्त। साथ ही उन्होंने अन्योन्याश्रय उत्पत्ति प्रतीच्य समुपाद के सिद्धांत को भी अपनाया। इसके अर्थ हैं कि संसार में सभी वस्तुएँ अन्योन्याश्रित हैं। इस परिप्रेक्ष्य में यदि बुढ़ापा, बीमारी और मृत्यु आदि दुख हैं तो वे जन्म पर आश्रित हैं। यदि जन्म ही नहीं होगा तो कौन दुख भोगेगा? यहाँ यह भी ध्यातव्य है कि मृत्यु केवल एक जन्म का ही अंत है, दूसरा जन्म इससे भी दुखदायी हो सकता है। जन्म होने पर आधारित है, सत ग्रहण पर आधारित है, ग्रहण वासना पर आधारित है, वासना संसर्ग से उत्पन्न है, संसर्ग संपर्क से उत्पन्न है, संघर्ष षडोन्द्रियों से उत्पन्न होता है, षडेंद्रियाँ देहांत बोध से उत्पन्न है, देहांत बोध स्पंदन से उत्पन्न है, स्पंदन संस्कारों से उत्पन्न है और संस्कार अज्ञान से उत्पन्न है। दूसरे शब्दों में उन्होंने बताया कि अज्ञान ही सब दुखों का मूल कारण है।
यह उपदेश सुनने के तुरंत बाद कोदंत, जिन्हें अनंत कोदंत भी कहा जाता है, सोतपन्न बन गए। अन्य श्रोता भी बुद्ध के अनुयायी बन गए।